लेकिन मेरा यह है कि आप जाईए और उनके हैं डेमो लीजिए और डेमो जो लीजिए वो हमेशा उनके पुराने बैचिस में लीजिए जो About to finish हो बच्चा क्या करता है वो नए बैच में डेमो लेता है नए बैच में तो teacher जो है अपنا पूरा performance दिखा देता है लेकिन पुराने बैचे का बच्चा ही सही बता सकता है कि जब इन्होंने हमसे जो वादा किया था तब ये कहां खड़े थे और आज हमारा कोर्स जब खतम होने के करीब में है तो ये कहां खड़े हैं तो एक जो मेरा सजेशन है किसी भी बाहर से आने वाले बच्चे के लिए आप आईए और उस कोचिंग के जो सबसे पुराना बैच हो उनसे कहिए कि सर मुझे किसी पुराने बैच में आप डेम हो दीजिए उसे दो फायदे होंगे एक तो जो टीचर है उसकी भी एनरजी पता चल जाएगी और जो वहाँ बच्चा पढ़ रहा है न वो सबसे अच्छा फीडवेक देता है कि इस संस्थान में क्या अच्छा है और क्या बुरा है उस हिसाब से उसको निर्ड़े लेना चाहिए